बांगलादेश में दो बेगोंगों की बीस सत्ता के लड़ाई व्यक्तिगत हो गई हैं दरासर प्रधान मंत्री शेख हसीना ने पूर्प्रधान मंत्री खालिदा जीया पर जेल में बिमारी का ढोंग करने कारोप लगाया है उन्हें ने का कि ऐसा वा कोर्ट में लंबित पढ़े ब्रष्टाचार के मामलों से बचने के लिए कर रहे हैं तीन बार बांगलादेश प्रधान मंत्री रह चोकी और मुख्य विपक्षी पार्टी बिनपी की अध्यक्षताब पिछले चार महीने से धाका की दो साल पुराने जेल में बंद हैं जिया चैरी टेबल प्रस भश्टाचार मामले में कई तारीकेत होने के बावजूद वा सुनवाई के लिए कोर्ट नहीं जा रहे हैं सताधारी आवामी लीक की बेठक में शनिवार को प्रधान मंती हसीना ने कहा अगर जिया बिमार भी है तो इतनी बिमारी नहीं है कि वा सुनवाई में ना जा सके कोट की सुनवाई से बचले के लिवा बिमारी का ढोंग कर रहे हैं उन्हें पता है कि अगर वा कोट जाएंगी उनकी पोल खुल जाएगी या सच है 22 वर्षी जीया और 70 वर्षी हसीना के बीज दुश्मरी कोई नई बात नहीं है दो सबसे प्रभाव शाली महिलाओं की इस लड़ाय के कारण पिछले तीन दश्कों से बंगादेश की राजनीती में जहर भर गया है